दोस्तों अभी तक मैंने जितने भी बाइकों का रिव्यू किया है ना भाई, मैंने पहली बार किसी bike का इतना छोटा नाम देखा होगा। इस bike का जो नाम है वो है दोस्तों w175, जो कि kawasaki की तरफ से आने वाली व्हीकल है। w175 इसका नेम है। भले आप लोग मेरे पे हंसेंगे, मैं एक यूट्यूबर हूँ और अच्छा खासा यूट्यूबर हूँ, आपको पता है, बट यार सच बता रहा हूँ इस bike के बारे में मुझे अच्छी तरीके से नहीं पता था, क्योंकि यार ये शोरूम ही हमारे यहाँ पहले आया, पहली बार आया है और मुझे रिव्यू करने मिला है, तो आज मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ तो मुझे पता चल रहा है। हालांकि नाम यहाँ पे लिखा हुआ है this is w175। सो आज की इस वीडियो में दोस्तों इस bike के बारे में कंप्लीट बात करने वाले हैं और गुड न्यूज़ है छत्तीसगढ़ एंड रायपुर वालों के लिए कि kawasaki शोरूम अब रायपुर में आ चुका है, अगर आप चाहें तो bike खरीद सकते हैं। सो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं इस ब्यूटी के बारे में। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइस के बारे में। आपको बताना चाहूँगा ये जो bike है ये आपको एक्स शोरूम प्राइस आती है one lakh forty seven thousand, एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास की ये bike आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। देखिए ऑन रोड प्राइस फिलहाल अभी मैं मेंशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि जो ऑन रोड प्राइस होता है वो हर एक स्टेट सिटी में अलग होता है, इसलिए फिलहाल ऑन रोड प्राइस डालना यहाँ पे सही नहीं रहेगा। बात करते हैं इस व्हीकल के बारे में। सबसे पहले फ्रंट में आते हैं। फ्रंट में आपको यहाँ पे जो लाइट देखने को मिल रही है, सबसे पहले आपको जो टर्न सिग्नल लाइट मिलेंगे वो आपको राउंड शेप में बल्ब देखने को मिलते हैं और मेन लाइट में भी इसमें आप लोग को जो है बल्ब देखने को मिलते हैं। ध्यान है कि इसमें एलईडी नहीं आते हैं। और फ्रंट में अगर मैं देख पा रहा हूँ तो यहाँ पे जो बल्ब है वो सिक्सटी by फिफ्टी फाइव what का जो बल्ब है वो आपको यहाँ पे फ्रंट में देखने को मिलता है। हालांकि बल्ब की जो क्वालिटी है वो अच्छी है, इसकी इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। फ्रंट में इसमें आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे, सस्पेंशन कवर भी कंपनी ने यहाँ पे यूज़ किया है। बात कर लेते हैं इसके दोस्तों फ्रंट टायर के बारे में। तो फ्रंट में आपको bike में एटी हंड्रेड अस्सी सौ की जो टायर साइज़ है आपको bike में फ्रंट में देखने को मिलती है। बात करते हैं ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग में आपको बता दूं दोस्तों इसमें आप लोगों को जो प्लेट देखने को मिलती है वो फ्रंट में टू सेवेंटी, दो सौ सत्तर एम एम के आसपास की प्लेट से देखने को मिलती है। और इस bike में आपको single channel anti lock braking system देखने को मिलता है, इसमें डुअल चैनल एबीएस नहीं आता। बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। इस bike में दोस्तों इंजन टाइप में वन डबल सेवन सी सी का air cool four stroke single cylinder जो इंजन है वो हमें इस bike में देखने को मिलता है। बात करें इसके पावर एंड टॉर्क के बारे में, ये मैक्सिमम पावर में थर्टीन पी एस के आसपास की पावर जनरेट करती है एंड थर्टीन point टू के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस व्हीकल में देखने को मिलता है। तो पावर एंड टॉर्क आपको एक अच्छी bike मतलब एक नॉर्मल bike की तरह आपको इसमें देखने को मिलेगा। फ्यूल सिस्टम में इसमें एफ आई आता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। दोस्तों इसमें आपको बोर साइज 65.5 mm की मिलती है, स्ट्रोक साइज 52.4 mm की मिलती है। एस सी इंजन है, टू वॉल इंजन एंड पाँच गियर जो आपको इस bike में देखने को मिल जाता है। ये नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच के साथ में आती है। सो ये था दोस्तों इस bike का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। बात कर लेते हैं इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। ये व्हीकल आपको लगभग 40 टू 45 के आसपास का माइलेज इजीली ऑफर कर देती है। टॉप स्पीड इसकी 120 से 130 किलोमीटर पर आवर के आसपास की देखने को मिलेगी। हालांकि ये bike मुझे kawasaki की बॉक्सर की याद दिला रही, जब बजाज और kawasaki मिलकर इसे बनाते थे। रियर में आपको इसमें जो टायर साइज देखने को मिलेंगे वो मिलते हैं दोस्तों हंड्रेड नाइन्टी के टायर साइज रियर में मिलेंगे। ट्विन शॉक एब्जॉर्बर आपको रियर सस्पेंशन इसमें आपको मिलेगा। रियर में आप इस bike को देख पा रहे हैं, ये bike का एग्जॉस्ट है। रियर जो फुटरेज है वो भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। यहाँ पे आपको kawasaki की ब्रांडिंग मिलती है। टेल लाइट का डिजाइन देख पा रहे हैं, कुछ वैसे ही बॉक्सर टाइप का आपको देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। सीट में आपको इसमें सिंगल सीट देखने को मिलती है। फोम क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी कंफर्टेबल आप राइड इसे कर सकते हैं, ठीक पा रहे। और यहाँ पे आपको सारी गार्ड भी देखने को मिलेगा। टैंक देख पा रहे हैं, टैंक का डिज़ाइन भी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। चलिए बात करते हैं इसके स्पीडोमीटर के बारे में। दोस्तों इसमें भी आपको एनालॉग विद डिजिटल मीटर जो है इस व्हीकल में आपको देखने को मिल जाता है। इनकी निंजा 300 में भी वैसे ही आता है और इसमें भी आपको कुछ वैसे ही एनालॉग विद डिजिटल मीटर मिलता है। फीचर में दोस्तों इसमें आप लोगों को क्या क्या फीचर मिलेंगे, स्पीडोमीटर एनालॉग है, ओडोमीटर है, न्यूटन इंडिकेटर है, एबीएस लाइट है एंड फ्यूल गेज भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। स्विचेस में pass switch, low beam, high beam, turn signal F on, engine kill switch, self का स्विच आपको मिलता है। जो मिरर है वो आपको राउंड शेप में मिरर यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं इस bike के डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। इस bike की ओवरऑल लेंथ है two double zero five M M की, ओवरऑल वीथ है आठ सौ पाँच एम एम की, ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ एक सौ पैंसठ एम एम की, इसकी जो सीट लेंथ है, सॉरी सीट हाइट है वो सात सौ नब्बे एम एम की है, कर्व वेट one thirty five K G के आसपास का देखने को मिल जाता है। सो ये था दोस्तों ब्रांड न्यू kawasaki की w175। आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको ये bike कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।